हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में discharge of negotiable instrument को डिस्कस करेंगे। तो लास्ट में हमने लास्ट वीडियो में डिसऑनर डिस्कस कर रखा है, यहाँ पे discharge देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बेसिकली discharge का मतलब क्या होता है? Discharge करने का मतलब हो गया कि आपकी जो भी ऑब्लिगेशन थी आप उससे रिलीज हो गए, आप, आप उससे छूट गए, मतलब आपके पास ऑब्लिगेशन नहीं है, राइट। तो जब भी हम Negotiable Instrument को इशू करते हैं तो वहाँ पे लाइबिलिटी आती है कि आपको सर्टेन टाइम पीरियड में पर्टिकुलर अमाउंट आपको पे करना है। तो जब आप ये लाइबिलिटी सेटिस्फाई कर देते हैं तो हम कहते हैं कि Instrument discharge हो गया, मतलब आप आपका कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। Discharge का एक सिंपल मीनिंग ये है कि आपकी ऑब्लिगेशन नहीं है, अब आपकी लाइबिलिटी एग्जिस्ट नहीं करती है, आप बीइंग एन पार्टी आप अब उस Negotiable, Negotiable Instrument में आप एग्जिस्ट नहीं करते हैं, तो हम उसको कहते हैं discharge of negotiable instrument. ठीक है, देखिए डिसऑनर और discharge में डिफरेंस है। डिसऑनर कहते हैं कि लाइबिलिटी है, ऑब्लिगेशन है, पर आप उसकी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, मतलब आप उसको पे नहीं कर रहे हैं, आप ऑब्लिगेशन को, अ, पे ऑफ नहीं कर रहे हैं, तो हम कहते हैं कि आप, आपने क्या किया, डिसऑनर हो गया आपका एनआई। ठीक, और discharge में क्या है, आपकी ऑब्लिगेशन ही नहीं रह जाएगी, आपकी लाइबिलिटी ही एग्जिस्ट नहीं करेगी, तो हम कहते हैं discharge करना। ठीक, अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से मोड्स हैं जिनके बेसिस पे Negotiable Instrument को discharge किया जाता है। ठीक है, तो एनआई एक्ट के कई सेक्शंस मेंशन है, बेसिकली 82 सेक्शन से ये स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पे बताया गया कि Negotiable Instruments को कैसे discharge किया जाता है। तो पहला सेक्शन 82 क्या कहता है कि लाइबिलिटीज़ को discharge करने के तीन तरीके होते हैं, मतलब जब आपकी लाइबिलिटी एग्जिस्ट ही नहीं करेगी, ऑब्लिगेशन आपकी खत्म। एक कैंसिल करके, मतलब कैंसिलेशन के थ्रू, दूसरा रिलीज करके और तीसरा पेमेंट करके। तो एक हो गया कि अगर Negotiable Instrument को discharge करना है तो आप discharge बाय कैंसिलेशन कर सकते हैं, discharge बाय रिलीज हो सकता है, discharge बाय पेमेंट हो सकता है, इन तीनों तरीकों से हो सकता है। अभी तीनों सेक्शन 82 के अंदर ही आते हैं, तो 82 ए, मतलब 82 क्लॉज ए, 82 क्लॉज बी, 82 क्लॉज सी, इन तीनों के अंदर इनको डिस्कस किया गया। पर इसके अलावा भी और भी तरीके बताए गए हैं जिनके थ्रू Negotiable Instruments का जो discharge है वो होता है। ठीक, एक तो हो गया कि अगर होल्डर जो है आपको, मतलब मीन्स ड्रॉई को 48 आवर्स से ज़्यादा का टाइम एक्सेप्ट करने को दे देता है, जबकि हमें पता है कि 48 आवर्स के अंदर आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, विद इन अ टाइम पीरियड आपको बिल एक्सेप्ट करना चाहिए, वरना वो डिसऑनर हो जाता है। ठीक, तो वही वो कह रहे हैं कि अगर आपको 48 आवर्स से ज़्यादा का टाइम पीरियड अलाउ कर, कर दिया गया है तो ये सेक्शन 83 के अंदर बताया गया। वहीं 84 में बताया गया कि अगर चेक है और चेक को प्रेजेंट ही नहीं किया गया तो भी Negotiable Instrument आपका discharge हो जाएगा, मतलब आपकी ऑब्लिगेशन ही नहीं रह जाएगी, लाइबिलिटी अराइज ही नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट होता है हमारा क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस। क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस को सेक्शन 86 के अंदर डील किया गया कि अगर जो बिल है एक्सेप्ट किया गया और क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस दी गई, पर उसकी उसमें सेक्शन के अंदर कुछ कंडीशन बताई गई कि मतलब अगर ऐसा रहता तो फिर क्या होता, किस बेसिस पे आपका discharge हो जाएगा। और लास्ट हमारा आता है मटीरियल अल्टरेशन अगर हुआ है तो भी Negotiable Instrument में आपका लाइबिलिटी discharge हो जाएगी, मतलब लाइबिलिटीज आपकी एग्जिस्ट ही नहीं करेगी सेक्शन 87 के अंदर। तो अब हम क्या करेंगे, एक एक को अच्छे से समझ लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि सेक्शन 82 के अंदर जो लाइबिलिटीज़ हैं, कैंसिलेशन, रिलीज और पेमेंट, उनको पहले डिस्कस करेंगे। तो कहा गया कि जो मेकर या एक्सेप्टर या इंडोर्सर होते हैं Negotiable Instrument के, वो अपनी लाइबिलिटी से discharge होकर देते हैं अगर कैंसिलेशन हो तो। तो कैंसिलेशन को सेक्शन 82 क्लॉज ए में डील किया गया। वहाँ बोला क्या गया कि अगर जो भी Negotiable Instrument का जो होल्डर है या कोई एजेंट उसका है, ठीक है, या कोई भी अगर उस Instrument में किसी पार्टी का नाम इंटेंशनली हटा देता है, कैंसिल कर देता है, तो उस केस में उसका क्या हो जाता है, उस पा-, वो पार्टी बिल्कुल भी, अ, discharge हो जाती है, मतलब उस पार्टी की कोई लाइबिलिटी ही नहीं बनेगी कि वो उसका पे ऑफ करे, मतलब ने-, Negotiable Instrument में कोई लाइबिलिटी एग्जिस्ट नहीं करेगी उस पार्टी के रिगार्डिंग। तो मतलब उसके लिए वो discharge हो गया, वो Negotiable Instrument discharge हो गया। किसके लिए? जिस पार्टी का नाम वहाँ पे कैंसिल कर दिया जाता है। तो इन सिंपल टर्म्स में अगर बोले तो cancellation of acceptor's name will discharge the instrument and cancellation of any other party will discharge the party. तो अगर किसी पार्टी का नाम आपने हट कैंसिल कर दिया उस, उसमें से पूरे एनआई में से, तो वो पार्टी discharge हो गई, उसकी लाइबिलिटी खत्म हो गई। और अगर आपने किसी एक्सेप्टर का नाम हटा दिया तो फिर वो Instrument ही आपका discharge कर गया। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? नेक्स्ट हम देखते हैं कि बाय रिलीज, रिलीज को सेक्शन 82 क्लॉज बी में बोला गया। उन्होंने क्या कहा कि अगर Negotiable Instrument की जो होल्डर है उन्होंने किसी पार्टी को रिलीज कर दिया कि जाओ आपको फ्री हम करते हैं, लेकिन कैंसिलेशन की वजह से नहीं, उनका नाम कट करके नहीं, उनका नाम कैंसिल करके नहीं, कोई और मेथड के थ्रू, किसी और तरीके से अगर उनको रिलीज कर दिया कि अब आपको पेमेंट की ज़रूरत नहीं है, अब आपकी कोई लाइबिलिटी अराइज नहीं होती है, तो अगर ऐसा कर दिया गया Negotiable Instrument के होल्डर के थ्रू, तो वो discharge हो जाएगा एनआई उसके लिए। ठीक है, नेक्स्ट हमारा आता है पेमेंट। और पेमेंट को सेक्शन 82 क्लॉज सी में डिस्कस किया गया। वहाँ बोला गया ये सिंपल सी बात है कि भाई कोई भी Negotiable Instrument discharge कैसे होगा अगर उसका पेमेंट कर दिया गया है। इट मीन्स कि जो भी अमाउंट ड्यू था एनआई का, वो अगर पार्टी पे कर देती है, जिस भी, जिसके लिए भी वो लाइबल था, जिसको पेमेंट करनी थी, अगर उसको पेमेंट कर दिया जाता है तो हम कहेंगे कि ये Instrument discharge, discharge हो गया है। ठीक है, तो यहाँ Negotiable Instrument discharge करने की जब भी बात की जा रही है तो आपका bill of exchange, promissory note, cheque सभी कुछ आ जाते हैं। तो वो ये चीज़ कह रहे हैं कि अगर पेमेंट कर दिया गया तो वो discharge अपने आप, क्योंकि लाइबिलिटी खत्म। ठीक, और अगर आपको रिलीज़ कर दिया गया तो भी आपके लिए ख़त्म, आप, आप discharge हो गए अपनी लाइबिलिटी से। Discharge इन द सेंस कि आपकी लाइबिलिटी ख़त्म, आपकी लाइबिलिटी अब, अब ऑब्लिगेशन उठती ही नहीं है। और डिसऑनर में आपकी ऑब्लिगेशन रहती है, आप उसको पे नहीं करते हो। अब यहाँ आपकी, आपकी ऑब्लिगेशन ही नहीं है। ठीक है, तो ये discharge और उसमें डिफरेंस आता है। ठीक है, तो पेमेंट कर दिया तो एनआई खत्म हो जाता है, उसका कोई अब लाइबिलिटी बचेगी नहीं, वो आगे कुछ इंडोर्स वगैरह ही नहीं होगा। अदरवाइज केस में पार्टी discharge हो जाती है।
नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारा होता है कि by holder allowing the drawee of bill more than 48 hours to accept. Section 83 deal करता है एनआई एक्ट का। वो कहता है कि अगर कोई जो एनआई का जो होल्डर है उसने ड्रॉवी को 48 आवर्स से ज़्यादा का टाइम पीरियड दे दिया कि वो एक्सेप्ट करके हमको बिल दे, ठीक है, और प्रीवियस जो लोग थे उनको इस चीज़ के रिगार्डिंग कोई कंसेंट नहीं ली गई, तो जितनी भी प्रीवियस पार्टीज थी वो डिस्चार्ज हो जाती हैं। क्लियर है? देखिए दो चीज़ डिस्चार्ज के बारे में याद रखिएगा, एक तो discharge by parties, parties discharge हो जा रही हैं, दूसरा Negotiable Instrument discharge हो जा रहा है। तो एनआई डिस्चार्ज तो तब होगा जब उसका पे ऑफ हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा, अदरवाइज केस में तो पार्टीज डिस्चार्ज करेंगी ना। तो कैंसिलेशन, रिलीज या 48 आवर्स से ज़्यादा का टाइम पीरियड देना या बाकी जितने भी मेथड है उस सब मेथड में पार्टीज डिस्चार्ज हो रही हैं लाइबिलिटीज से। क्लियर है? नेक्स्ट हम देखते हैं not presenting a cheque for payment, ठीक है। सेक्शन 84 उसको डील करता है। उन्होंने क्या कहा कि अगर, अ, रीजनेबल टाइम पीरियड में जो भी होल्डर था चेक का, उसने चेक को प्रेजेंट ही नहीं किया, जब चेक को प्रेजेंट नहीं किया गया तो बैंक फेल हो गई। अब उसकी वजह से जो चेक का ड्रॉवर था उसको कोई डैमेज हुआ, कोई लॉस हुआ, तो ऐसी सिचुएशन में जिस एक्सटेंट तक उसको लॉस होता है ना, उस एक्सटेंट तक क्या हो जाएगा, आपका वो पार्टी डिस्चार्ज कर जाएगी, मतलब, अ, जो ड्रॉवर है वो डिस्चार्ज कर जाएगा, उसको पे नहीं करेगा। अब देखिए चेक के केस में अगर इसको समझने के लिए आप समझिए कि मान लीजिए ए ने बैंक के ऊपर चेक लिखा, ठीक है, कि मतलब ये चेक इतने का है, अमाउंट है, हाँ, और 3 महीने की वैलिडिटी पीरियड होती है चेक की, और उसके बाद उसने चेक को इंडोर्स कर दिया, किसी और को दे दिया, चेक किसी को ट्रांसफ़र कर दिया। अब जिस पर्सन को ट्रांसफ़र किया उसको चाहिए था कि वो टाइमली उस, अ, चेक को जाके बैंक में लगा दे। अब अगर उस पार्टी ने चेक, चेक को सही टाइम पे नहीं लगाया और उसकी वजह से यहाँ पे कोई लॉस होता है, तो ना लगाने की वजह से जिस भी अमाउंट का डैमेज हुआ उस अमाउंट के लिए ड्रॉवर क्या हो जाएगा, बिल्कुल भी फ्री हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा अपनी लाइबिलिटी से, उसकी लाइबिलिटी अराइज नहीं हो जाएगी क्योंकि उसकी गलती नहीं है। क्लियर है? तो not presenting a cheque for payment section 84 कहता है। इसके अलावा है बाय क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस सेक्शन 86। वो क्या कहते हैं कि अगर, अ, जो होल्डर है बिल ऑफ एक्सचेंज का वो एग्री करता है कि जो बिल एक्सेप्ट किया जाए वो क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस हो, मतलब किसी कंडीशन के साथ अगर बिल में अटैच किया जा रहा है और उसके बाद ड्रॉवी उसको एक्सेप्ट कर रहा है और ये एग्री कर रहा है, होल्डर एग्री कर जा रहा है कि ठीक है ये चलेगा, आप कंडीशन अटैच कर दीजिए, ठीक, लेकिन उसने किसी भी प्रीवियस पार्टी को, अ, ना ही बताया और ना ही उनसे कंसेंट लिया, तो फिर प्रीवियस पार्टी अपनी लाइबिलिटी से डिस्चार्ज हो जाएँगी। हाँ, अगर होल्डर ने नोटिस देके प्रीवियस पार्टीज़ को ये बता दिया है कि वो क्वालिफाइड एक्सेप्टेंस ले रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में फिर वो डिस्चार्ज नहीं होंगी, बट अदरवाइज वो डिस्चार्ज हो जाएँगी, ठीक है। नेक्स्ट होता है discharge by material alteration section 87। ये कहता है कि अगर Instrument में कोई मटेरियल अल्टरेशन किया गया, मतलब वो मटेरियल अल्टरेशन होना चाहिए, ऐसा नहीं कि जिसका कोई इम्पैक्ट ही नहीं पड़ रहा हो। तो अगर आपने कोई मटेरियल अल्टरेशन का, मटेरियल अल्टरेशन क्या हो सकता है, बट ऑब्वियस सी बात उसकी डेट हो सकता है, उसका अमाउंट हो सकता है, है ना। तो अगर इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों को चेंज किया गया, अल्टर किया गया और जो पार्टीज़ है उनसे कंसेंट नहीं ली गई तो ऐसी अल्टरेशन की वजह से वो सारी पार्टीज़ अपनी लाइबिलिटी से discharge कर जाएंगी। या आपने अमाउंट चेंज कर दिया, आपने टाइम चेंज कर दिया, तो अब मेरी कोई लाइबिलिटी नहीं बनती है, ठीक है। तो ये वो चीज़ें हो गई जिनके थ्रू Negotiable Instrument discharge होता है। तो इसे याद रखने के लिए याद रखिएगा दो चीज़ें, एक तो हो गया कि Negotiable Instrument ही discharge हो जाए, दूसरा कि पार्टीज discharge होती हैं। तो एनआई का discharge दो तरीके से होता है, Instrument के थ्रू और एक पार्टीज़ के थ्रू। तो बाकी कंडीशन पार्टीज़ के लिए थी और, अ, पेमेंट अगर हो जाता तो एनआई ही discharge हो जाता है, ठीक है। और discharge का सिंपल मतलब आपकी लाइबिलिटीज़ खत्म, अब आपको, आप एग्ज-, आपकी लाइबिलिटी एग्जिस्ट ही नहीं करती, ऑब्लिगेशन है ही नहीं कोई। सो आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Wish you all the best, thank you so much.